हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel study by Pathak sir पर। और आज हम फिर लेकर आए हैं नंबर सिस्टम की नेक्स्ट क्लास। और नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे भाजकता के नियम। ठीक है, देखते हैं ज़रा भाजकता के नियम क्या है। भाजकता के नियम में हम सबसे पहले पढ़ेंगे दो का भाजकता का नियम, चार का भाजकता का नियम और आठ का। दो का भाजकता का नियम, चार का और आठ का, इन तीन भाजकता के नियम को देखेंगे। सर्वप्रथम दो ऐसे नंबर जिनके लास्ट डिजिट, जिनकी लास्ट डिजिट, लास्ट डिजिट या तो जीरो हो या फिर सम हो, वो सारे के सारे नंबर दो से कट जाएंगे। दो से किसी नंबर को चेक करना, कटेगा नहीं कटेगा, बस ये देख लीजिए लास्ट डिजिट में या तो ज़ीरो हो या लास्ट डिजिट में कोई सम नंबर हो, तो समझो किससे कट जाएगा, वो दो से कट जाएगा। एग्जाम्पल जैसे मैंने कहा टू थ्री और ये फोर, अब ये दो से कटेगा या नहीं कटेगा, दो से भाज्य है या नहीं, लास्ट लास्ट डिजिट कैसी है सर, लास्ट जो अंक है ना वो सम है, अगर वो सम है तो इसका मतलब दो से कटेगा। अगर यही अगर जीरो होता, एक एग्जाम्पल और देखते हैं, ये फाइव सिक्स टू वन, ये दो से भाज्य है या नहीं, लास्ट अंक इसका क्या है, ओड नंबर है सर, विषम नंबर है, एक है, तो दो से नहीं कटेगा, इसका मतलब लास्ट में जीरो होगा तो ये दो से कट जाएगा। दो से भाज्य का नियम है, अगर लास्ट अंक दो से कट जाए तो नंबर दो से कटेगा, अगर लास्ट का अंक दो से नहीं कटा तो नंबर दो से नहीं कटेगा। ये लास्ट में जीरो या सम को हम चेक कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट चार से, चार में भी यही रूल है, बस लास्ट के अब क्या है, ये लास्ट डिजिट थी, यहाँ पर लास्ट टू डिजिट आएगा, लास्ट टू डिजिट। अगर last two digit, last two digit अगर चार से कटी तो समझो नंबर चार से कटेगा, अगर लास्ट टू डिजिट चार से नहीं कटी तो नंबर लास्ट चार से नहीं कटेगा। ये लास्ट की last two digit, last two digit क्या हो, लास्ट टू डिजिट क्या हो, जीरो हो। अगर लास्ट के दो अंक जीरो जीरो हैं तब भी चार से कट जाएगा, ये लास्ट के दो अंक चार से कटे। देखो कैसे, जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, जैसे मैंने लिखा छप्पन टू वन और ये फोर और ये सिक्स और ये फोर, मुझे ये चेक करना है ये चार से भाज्य है या नहीं है नंबर, तो मुझे लास्ट के दो अंक चेक करने, लास्ट के दो अंक, इन लास्ट के दो अंक को चार से काट के देख लेंगे। अगर ये चार से कट जाएगा, चार एक ना चार और चार छंग चौबीस, अगर ये चार से कटा तो इसका मतलब ये नंबर चार से कटेगा, नहीं तो चार से नहीं कटेगा। अच्छा ऐसा नहीं है चार से देखना किसी नंबर को, मान लो ये नंबर लिख दिया मैंने छप्पन छप्पन टू वन फोर और नाइन, और ये है, ये मैंने लिख दिया और यहाँ पर टू और लिख दिया। मैं कह रहा हूँ ये चार से भाज्य है या नहीं, आप कह रहे हैं चार से काटते फिर रहे यहाँ से स्टार्ट से कटा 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 नहीं कटा, ऐसा नहीं करना। लास्ट के दो अंक देखो, मैंने लास्ट के ये दो अंक उठाए सर, लास्ट के दो अंक 92, 92 अगर चार से कट जाएगा तो समझो नंबर चार से कट जाएगा, नहीं तो नहीं कटेगा। चार से काटेंगे, चार दूनी आठ, एक चार तिया बारह, इसका मतलब ये पूर्णतः नंबर चार से कट जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप स्टार्टिंग से चेक कर रहे हैं चार का, समझाए। दो का लास्ट की डिजिट अगर दो से कटी तो नंबर दो से कटेगा, ये लास्ट डिजिट सम हो या जीरो हो तो दो से कटेगा। क्लियर, ठीक है। दूसरी कंडीशन चार से कटने का, चार से वही नंबर भाज्य होगा जिसके लास्ट के दो डिजिट या तो जीरो हो, ये लास्ट की टू डिजिट किससे कट जाए, चार से कट जाए तो चार से कट जाएगा। आठ के लिए भी सेम रूल है, आठ से वही नंबर कटता जिसके लास्ट के तीन अंक या तो आठ से कट जाए या लास्ट के तीन अंक जीरो हो तो आठ से कटेगा। क्लियर ना, ठीक है। अब जरा मैं इनको दिखाता हूँ, जरा मैंने आपके लिए लिख कर लाए हम इनको देखना जरा। ये दो से, दो से जब अंतिम अंक, अंतिम अंक क्या हो, जीरो हो या एक सम संख्या हो तो किससे कट जाएगी, दो से कट जाएगी। देखो जीरो है सर, दो से कटेगी, और यहां पर कौन आठ है तो दो से भाज्य है, किससे, दो से भाज्य है। इसका मतलब लास्ट का अंक या तो जीरो हो या सम हो। अब कहेंगे सर सम नंबर, अच्छा एक बार आप सम नंबर और विषम नंबर हम एक वीडियो में बता तो आपको चुके हैं, लेकिन एक बार फिर देख देते हैं सम और विषम क्या है। सम का मतलब इवन और ओड नंबर। सम का मतलब है जीरो होगा लास्ट में, दो होगा, चार होगा, छह होगा और आठ होगा। जिसके लास्ट में ये पांच अंक है, जीरो, दो, चार, छह और आठ, वो कैसा नंबर है, सम नंबर है। विषम नंबर जिसके लास्ट डिजिट पे एक हो, तीन हो, पांच हो, सात हो और नौ हो। जिसकी लास्ट डिजिट पे एक हो, तीन हो, पांच हो, सात हो, नौ हो, विषम है। और सम नंबर होंगे जिसके लास्ट में जीरो होगा, दो होगा, चार होगा, छह होगा और आठ होगा। क्लियर ना, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं। चार से जब अंतिम दो अंक, अंतिम दो अंक, क्या बोला मैंने, अंतिम दो अंक चार से भाज्य हो या वे दो शून्य हो। मैंने कहा लास्ट के दो अंक, लास्ट के दो अंक या तो लास्ट के दो अंक क्या होने चाहिए, शून्य होने चाहिए। देखो लास्ट के दो अंक क्या बोला, या तो वे क्या हो, शून्य हो। अगर लास्ट के दो अंक कैसे हैं सर, लास्ट के दो अंक शून्य है, इसका मतलब चार से कट जाएगा, कुछ नहीं देखना। अगर लास्ट में दो अंक जीरो है तो चार से कटेगा। क्लियर ना, ठीक है। तो ये चार से नंबर कट जाएगा। देखो ये भी नंबर कटेगा, ये भी चार से पूर्णतः कट जाएगा, ये भी कट जाएगा चार से। अब बताओ यह कहा उसने लास्ट के दो अंक, लास्ट के ये दो अंक चार से चेक करेंगे, चार से चेक करेंगे, अट्ठाईस चार से भाज्य है, इसका मतलब ये पूरा नंबर भी चार से कट जाएगा। ठीक है, चार से भाज्य का क्या नियम है, लास्ट की टू डिजिट, लास्ट की टू डिजिट या तो चार से कट जाए या फिर लास्ट में दो अंक जीरो हो तो चार से कट जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट।
उसने कहा आठ से अंतिम तीन अंक आठ से कट जाए, अंतिम तीन अंक आठ से कट जाए, ये लास्ट में तीन जीरो होंगे तब भी आठ से कट जाएगा। देखो लास्ट के तीन अंक चेक करेंगे, आठ, आठ तिया चौबीस, आठ दूनी सोलह, आठ से कट जाएगा। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, मैंने लिख दिया इक्यावन पिछहत्तर थ्री और टू। मैं ये चेक करना चाह रहा हूँ ये आठ से भाज्य है या नहीं है। काटो, लास्ट के तीन डिजिट आठ से काटने, लास्ट के तीन डिजिट आठ, आठ छंग अड़तालीस, कितना बचा आठ छंग अड़तालीस, पाँच बचा बावन, इसका मतलब ये आठ से नहीं कटेगा, आठ से भाज्य नहीं है। ठीक है, एक नंबर और लिख देता हूं मैं, इक्यासी छप्पन और आठ, ये नंबर आठ से भाज्य है या नहीं है। क्या करेंगे, लास्ट के तीन डिजिट, सर लास्ट के तीन डिजिट आठ, आठ से छप्पन भी कट जाएगा और आठ से आठ भी कट जाएगा, इसका मतलब ये आठ से भाज्य है। क्लियर। हमने तीन नंबरों के भाज्य के नियम पढ़े। नंबर एक देखेंगे यहाँ पर, एक तो दो का, दो में क्या था, लास्ट डिजिट जीरो हो या दो से भाज्य हो, और किसका, चार का, ये दो का हो गया चार का, या तो लास्ट दो डिजिट जीरो हो या फिर किससे कट जाए लास्ट की टू डिजिट, लास्ट की टू डिजिट किससे कटे, लास्ट की टू डिजिट चार से कटे। आठ के लिए हमने क्या रूल पढ़ा है सर, लास्ट में या तो तीन जीरो हो या फिर, या फिर क्या हो, फिर लास्ट की तीन डिजिट, लास्ट की तीन डिजिट किससे कट जाए, आठ से कट जाए, इसका मतलब नंबर आठ से भाज्य होगा। क्लियर ना, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, पाँच, पाँच से वही नंबर कटेगा जिसकी लास्ट डिजिट या तो जीरो हो या लास्ट डिजिट पांच से कटे। क्लियर ना, ठीक है। जब अंतिम अंक जीरो या फिर पांच हो तो नंबर पांच से कट जाएगा। देखो लास्ट का अंक पांच है, पांच से कटेगा, लास्ट जीरो है कटेगा। आप इस दुनिया का कोई भी नंबर ले लो, अगर उस नंबर को, अगर उस नंबर के लास्ट में जीरो है या लास्ट नंबर पर यूनिट प्लेस पर पांच है तो वो पांच से कटेगा, आगे चेक नहीं करना। जैसे मैं कोई भी नंबर लिख रहा हूं, कोई भी जो आपके दिमाग में आ रहा अड़सठ, सेवेंटी वन, फाइव और नाइन, ये पांच से कटेगा या नहीं। लास्ट की डिजिट सर पांच और जीरो नहीं है तो पांच से नहीं कटेगा, इसका मतलब अगर मैं जीरो लगा दूंगा पांच से कट जाएगा। यदि लास्ट डिजिट में पांच लगा दूंगा तब भी सर पांच से कट जाएगा। इसका मतलब पांच का रूल है, लास्ट डिजिट या तो जीरो हो या लास्ट डिजिट पांच हो, इसका मतलब नंबर पांच से कट जाएगा। क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, मैंने कहा तीन से, तीन से भाज्य का रूल है, तीन से और नौ का मतलब है कि अगर उनके डिजिटल सम, अगर डिजिटल सम तीन से कट जाएगा तो नंबर तीन से कटेगा, डिजिटल सम नौ से कटेगा तो नंबर नौ से कट जाएगा। क्लियर, देखते हैं।
इसने कहा अंकों का योग तीन से कट जाएगा, मतलब तीन से भाज्य है तो नंबर तीन से भाज्य होगा। जैसे मैंने लिखा, देखो इसको तीन से काटना, देखना नौ और एक दस और सात सत्रह और एक अट्ठारह, अट्ठारह तीन से कट जाएगा सर, अट्ठारह तीन से कट जाएगा, इसका मतलब नंबर भी तीन से कट जाएगा। क्लियर ना? ठीक है। यहां पर नौ तीन से कट जाएगा, सात चार ग्यारह और एक बारह भी तीन से कट जाएगा, इसका मतलब नंबर तीन से कट जाएगा। अगर डिजिट का सम तीन से कटेगा तो नंबर तीन से कटेगा, डिजिट का सम तीन से नहीं कटेगा तो नंबर तीन से नहीं कटेगा। क्लियर? ठीक है। एक एग्जाम्पल देखते हैं हम अपनी तरफ से। कितना भी बड़ा नंबर लिख सकते हैं हम, बहत्तर, इक्यासी, नाइन्टी नाइन, फाइव, टू, वन, सेकंडों में चेक कर दोगे इसको तीन से कटेगा या नहीं कटेगा। सर नौ भी तीन से कटेगा, ये भी तीन से कट जाएगा, आठ और एक नौ भी कटेगा, सात दो नौ भी कटेगा, पांच और दो सात और एक आठ, आठ तीन से नहीं कटेगा, इसका मतलब नंबर तीन से नहीं कटेगा। क्लियर ना? ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। यह है नौ से, तीन का रूल सेम है, नौ का रूल सेम है, डिजिट, डिजिटल सम तीन से कटेगा, नंबर तीन से कटेगा, डिजिटल सम नौ से कटेगा, नंबर नौ से कटेगा। क्लियर? ठीक है। अंकों का योग नौ से भाज्य है, मतलब नंबर नौ से भाज्य है। देखो नौ कट गया, कट गया, छह और तीन नौ कट गया, कट गया। एक और देखते हैं, तिरासी, सेवेंटी नाइन, फाइव, टू और एक ये वन, और ये मैंने लिख दिया फिर सिक्स, नौ कट जाएगा, सात और दो नौ सर कट जाएगा, आठ और तीन ग्यारह और एक बारह और छह अट्ठारह, सर नौ से कट जाएगा, इसका मतलब नंबर नौ से कटेगा। डिजिटल सम नौ से कट पा रहा है तो नंबर नौ से कटेगा, डिजिटल सम नौ से नहीं कट पा रहा तो नंबर नौ से नहीं कटेगा। क्लियर? क्लियर, ठीक है। दस से, अच्छा दस से कटने का तो बहुत नॉर्मल रूल है, दस से कटने का कुछ नहीं देखना, अगर ल-, यूनिट प्लेस पर अगर जीरो है तो समझ लो दस से कट जाएगा, अगर नहीं है तो नहीं कटेगा। दस से वही नंबर कटता जिसके यूनिट प्लेस पर जीरो हो। क्लियर ना? ठीक है। इसमें कुछ चेक नहीं करना, अगर अंक जीरो है लास्ट में अंतिम अंक जीरो है तो दस से कट जाएगा, अगर अंतिम अंक जीरो नहीं है तो दस से नहीं कटेगा। जैसे मैंने लिखा छप्पन टू वन फोर जीरो, ये दस से कटेगा, चेक नहीं करना कुछ भी, बस ये देख लो जीरो है लास्ट में कटेगा दस से। मैंने लिख दिया तिरासी पिछहत्तर नाइन टू वन, ये दस से भाज्य है सर, लास्ट में जीरो तो है नहीं, दस से कैसे कट जाएगा, नहीं कट पाएगा। अगर मैंने जीरो लगा दिया इसका मतलब दस से भाज्य है। बस क्या चेक करना, यूनिट प्लेस पर जीरो है दस से नंबर कटेगा, अगर यूनिट प्लेस पर जीरो नहीं है नंबर दस से नहीं कटेगा। क्लियर ना? नेक्स्ट सात से, सात से भाज्य, सात से पहले हम एक बार ग्यारह का देख लेते, सात का मैं एग्जाम्पल से आपको समझाऊंगा, देखना जरा। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लिख रहा हूं, आप एग्जाम्पल से समझेंगे दस सात का रूल।
जैसे मैंने ये लिख दिया, मैंने लिखा इक्यावन और मैंने लिखा आठ। मुझे ये चेक करना क्या ये नंबर आठ से कटेगा, सात से कटेगा या नहीं कटेगा। हमको क्या करना, यूनिट प्लेस पे जो नंबर है, यूनिट प्लेस पे जो नंबर है, यूनिट प्लेस पे जो भी नंबर यूनिट प्लेस पे उस नंबर का करो दुगना। क्या करना है यूनिट प्लेस का? सर इस नंबर का करेंगे दुगना, कितना आएगा? सोलह। क्या बोला मैंने? यूनिट प्लेस वाले नंबर का करेंगे दुगना और उस नंबर को जो हुआ दुगना उसको आगे के नंबर में से घटा देंगे, सोलह इसमें से घटा देंगे तो हमारे पास रिमाइंडर बचेगा पाँच, चार में से एक जाएगा तो कितना बचेगा? तीन। क्या ये पैंतीस सात से कटता है? सर सात से पैंतीस विभाज्य है, इसका मतलब भाज्य है तो सात से नंबर कट जाएगा। क्लियर? क्या बोला मैंने? एक और समझ लेते हैं। मुझको ये चेक करना क्या ये सात से कटेगा या नहीं कटेगा। मैंने कहा यूनिट प्लेस पे कौन है? सर यूनिट प्लेस पे है कितना? दो। दो का दुगना करेंगे कितना आएगा? चार। चार अगले नंबर में से घटा देंगे तो कितना आएगा? घटा कर बताइएगा। इसका दुगना करेंगे चार और चार अगले नंबर में से घटा देंगे तो ये बचेगा फाइव, नाइन और ये वन। फिर लास्ट वाले नंबर का करेंगे दुगना और अगले नंबर में से घटा देंगे, एक का दुगना करेंगे दो और दो इसमें से घटा देंगे तो ये बचेगा सेवन और ये फाइव। क्या सत्तावन सात से भाज्य है? नहीं। अगर सत्तावन सात से नहीं कट पा रहा, अगर सत्तावन सात से नहीं कट पा रहा, इसका मतलब ये नंबर भी सात से नहीं कटेगा। क्लियर? ठीक है। अब देखते हैं जरा क्या था वो। अब देखते हैं, देखो जरा एक बार, सात से दी गई संख्या में अंतिम अंक का दुगना शेष अंक से बनी संख्या में से घटाएँ। इसका मतलब जो शेषफल संख्या है उसमें से घटा देंगे लास्ट नंबर का दुगना। क्या बोला मैंने? लास्ट नंबर का दुगना। जैसे मैंने छह सौ इक्या-, छह सौ इक्यावन को मुझे सात से चेक करना है, मैंने कहा लास्ट नंबर का दुगना, लास्ट नंबर है एक, उसका करेंगे दुगना, दुगने का मतलब आएगा दो, और दो इसमें से घटा देंगे तो कितना बचेगा सर? ये बचेगा सिक्स और ये कितना? तिरसठ। क्या तिरसठ सात के मल्टीपल में आता है? सर आता है। अगर आता है तो क्या ये नंबर सात से कट जाएगा? सर कट जाएगा। क्या ये वाली बात समझ में आई? आई। कहते हैं बच्चे कि सात का रूल समझ नहीं आता, मुझे तो यही बात समझ नहीं आती कि सात के रूल में है क्या भाज्य में। लास्ट वाली यूनिट को उठाओ, दुगना करो, जो बची उसको घटाओ और सात से चेक कर लो, खत्म काम। बताओ एग्जाम्पल और भी हम लेंगे, तीन चार क्वेश्चन रखे हैं इन्हीं वाले रूलों पे, और कल करेंगे हम इसके पूरे बीस क्वेश्चन, लेकिन फिलहाल में अभी देखते हैं ग्यारह का एक बार और रूल, ग्यारह का देखेंगे।
देखेंगे जरा ग्यारह से सम और विषम स्थानों के, मेरा कहने का मतलब ये है अल्टरनेट वाले जो अंक हैं, अल्टरनेट वाली डिजिट का जो डिफरेंस है ना, अगर वो जीरो आएगा या ग्यारह से ग्यारह का मल्टीपल आएगा, समझो ग्यारह का क्या है वो ग्यारह के नंबर ग्यारह से कट जाएगा मतलब, ठीक है। देखो जैसे आपको इस सुई को चेक करा के दिखा देता हूं मैं, फिर एक एग्जाम्पल मैं फिर लूंगा अपने पास से। देखो चेक करेंगे, जैसे जैसे मैंने कहा इक्कीस और फिर सेवन और ये है थ्री, ये है एट और ये कितना है टू। अल्टरनेट वाले लेटर लेने हैं, सम स्थान पर जो वो विषम स्थान पर जो है वो, क्लियर ना, ठीक है। अब देखो सात और दो कितना, नौ, नौ और आठ कितना आएगा सर, ये आएगा सत्रह, कितना आएगा सत्रह। एक और तीन कितना आएगा चार, चार और दो कितना आएगा छह। सर छह और सत्रह का डिफरेंस कितना आएगा सर, आएगा कितना ग्यारह, कितना आएगा ग्यारह। अगर अल्टरनेट वाले लेटर का सम, अल्टरनेट वाले अंक का, अल्टरनेट वाली डिजिट का हमने लिया सम और उन दोनों के सम का लिया डिफरेंस, अगर डिफरेंस ग्यारह से कट गया, ग्यारह का मल्टीपल आ गया तो समझो नंबर ग्यारह से कट जाएगा। अगर डिफरेंस जीरो आएगा तब भी समझो ग्यारह से वो कट जाएगा। इसका मतलब ये आया ग्यारह और ये ग्यारह का मल्टीपल है, इसका मतलब नंबर ये भी ग्यारह से कट जाएगा। सर क्या होगा, ये ग्यारह से कट जाएगा। एक एग्जाम्पल और लेते हैं हम, जरा देखते हैं जरा। मैंने लिया छिहत्तर और मैंने लिया छिहत्तर नहीं ले रहा, मैं ले रहा हूँ सेवेंटी एट और ये वन और ये लिया है मैंने चौंतीस। अब मैं ये इसको चेक करना चाह रहा हूँ ये नंबर ग्यारह से भाज्य है या नहीं। अल्टरनेट वाले लो, सात और एक आठ, आठ और चार कितना सर बारह, आठ और चार बारह, आठ और तीन कितना ग्यारह, ग्यारह और बारह का डिफरेंस कितना आएगा सर एक आएगा, एक ग्यारह से कटेगा नहीं, इसका मतलब ये नंबर ग्यारह से नहीं कटेगा। क्लियर ना। एक नंबर जिसके सम और विषम वाले स्थान का योग अगर उनका अंतर लेंगे ग्यारह से कटेगा तो नंबर ग्यारह से कट जाएगा। देखो क्या बोला मैंने, सम और विषम स्थानों के अंकों के योग का अंतर अगर जीरो हो या फिर ग्यारह का गुणज हो, गुणक हो तो उसके बराबर हो तो ये ग्यारह से कटेगा। जैसे मैंने विषम वाला ये लिया, मैंने समझा दिया आपको, ठीक है। और देखते हैं नेक्स्ट, देखो मैंने क्वेश्चन रखे हैं इस पे, ये क्वेश्चन देखते हैं जरा, देखते हैं जरा क्वेश्चन को। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या तेरह जीरो फाइव वन के निकटतम है जो नौ से भाज्य है? इसका मतलब मुझे नौ के भाज्य निकटतम चाहिए, इस नंबर के निकटतम चाहिए और नौ से कट जाए। सबसे पहले तो सारे नंबर को चेक करो, जो नंबर नौ से कटेगा उसी में से आंसर होगा। देखो जैसे मैंने कहा पाँच और तीन आठ और एक नौ, इसका डिजिटल सम देखो, पाँच और तीन आठ और एक नौ और आठ सत्रह, सत्रह नौ से कट जाएगा, नहीं कटेगा। अगर सत्रह नौ से नहीं कटा तो इसका मतलब ये नंबर तो नौ से कट ही नहीं सकता, क्योंकि उसने कहा नौ से भाज्य हो आसपास, ठीक है ना, क्लियर। देखो पाँच और तीन आठ और एक नौ, नौ और नौ अट्ठारह, इसका मतलब ये नौ से कट जाएगा, इसका मतलब ये नंबर हो सकता है। पाँच और तीन आठ और एक नौ, नौ और छः पंद्रह, पंद्रह नौ से नहीं कट पाएगा, तो इस वाले ऑप्शन की भी पॉसिबिलिटी जीरो परसेंट आंसर की ये नहीं होगा। पाँच और तीन आठ और एक नौ, नौ और सात सोलह, ये भी नहीं होगा, ये भी नौ से, ये भी नौ से नहीं कटेगा, ये भी नौ से नहीं कटेगा, ये भी नहीं कटेगा, एक ही ऑप्शन कट रहा, ऑप्शन नंबर सी खत्म। देख रहे हो आप, सी एच एस एल में 2023 में आया हुआ है और ये क्वेश्चन करने में मात्र पाँच से छह सेकंड लगेंगे अगर आपने ये क्लास अच्छे से समझी है तो। क्लियर तो आप कर पाए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन और। उसने कहा है बत्तीस ए और सेवेंटी एट और बी, उसने कहा के लिए निम्नलिखित में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी जो तीन से भाज्य है लेकिन नौ से भाज्य नहीं है। अच्छा, इसका कहने का मतलब यह है इनमें से सबसे बड़ा नंबर ऐसा चाहिए जो तीन से तो डिवाइड हो जाए और नौ से ना कटे। क्लियर ना, देखते हैं। देखो ऐसा नंबर देख लो जो नौ से ना कटे। अब देखेंगे जरा, मैं इसको चेक करूंगा, सात और दो नौ, नौ से कट जाएगा, आठ और एक नौ, ये भी नौ से कट जाएगा, चार और तीन सात, इसका मतलब ये सात, इसका मतलब ये तीन से नहीं कटेगा ना ही नौ से कटेगा। उसने तो ये बोला ना तीन से भाज्य हो तो ऑप्शन में वो आंसर होगा जो तीन से भाज्य हो और नौ से ना कटे। तो ये नौ से नहीं कट रहा तो सही बात है, लेकिन ये तीन से भी तो नहीं कट पा रहा। अगर तीन से भी भाज्य नहीं है तो इसका मतलब ये ऑप्शन नहीं होगा। इसको देखते हैं, छह और तीन नौ, सात और दो नौ, और फिर उसके बाद आठ और सात पंद्रह। इसका मतलब ये ये तीन से तो कट पा रहा है, नौ से नहीं कट पा रहा है, इसका मतलब इस आंसर के होने की पॉसिबिलिटी है। क्लियर, इसका मतलब सी ऑप्शन हो सकता है। आगे चेक करते हैं, यहां देखेंगे सात और दो कितना नौ, ये भी नौ कट जाएगा, आठ और चार बारह और तीन पंद्रह, इसका मतलब इस वाले क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी भी तीन से तो ये कट पा रहा है और नौ से नहीं कट पा रहा है, इसका मतलब आंसर इसकी होने की भी पॉसिबिलिटी है। अब इसका मतलब ये नौ कट गया, सात और दो नौ ये भी कट चुका है, आठ और दो दस, दस और सात सत्रह, इसका मतलब ये वाला जो नंबर है ये तो तीन से भी नहीं कट पा रहा। अगर तीन से भी नहीं कट पा रहा इसका मतलब option number A, option number B, ये दो ऑप्शन नहीं हो रहे, इसका मतलब इन दोनों में से एक आंसर होगा। और हम इसको चेक करते हैं इनमें से आंसर कौन होगा, देखेंगे जरा, बहुत ध्यान से समझेंगे।
ये नहीं होगा क्योंकि ये तीन से नहीं कट पा रहा, तीन से ये भी नहीं कट पा रहा, इसका मतलब दो नंबर तीन से भाज्य नहीं है और तीन से भाज्य का वही नियम है जो तीन से डिजिटल सम तीन से कट जाए, इनके डिजिटल सम तीन से नहीं कट पा रहे, इसका मतलब ये तीनों दोनों ऑप्शन से बाहर। अब इन दोनों में एक आंसर होगा। देखो ये नौ से नहीं कट पा रहा, सही बात है, ये भी नौ से नहीं कट पा रहा, सही बात है, लेकिन ये दोनों के दोनों किससे कट पा रहे हैं, तीन से कट पा रहे हैं, लेकिन हमको क्या चाहिए, बड़ा नंबर चाहिए, तो इनमें बड़ा नंबर क्या होगा, देखो बत्तीस सर बत्तीस, ये बत्तीस सड़सठ है, छह सौ अठहत्तर है, ये कितना नौ सौ अठहत्तर, तो बड़ा नंबर है डी, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा और ये ऑप्शन नंबर गलत हो जाएगा। एक तरह से ये दोनों के दोनों आंसर सही हैं, लेकिन उसने कहा बड़ा नंबर बताना, तो बड़ा नंबर होगा option number D, C option को छोड़ देंगे क्योंकि सी ऑप्शन नौ से तो नहीं कट पा रहा, तीन से कट पा रहा, एक तरह से सही है, लेकिन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन मतलब उसने कहा बड़ी संख्या बतानी, तो बड़ी संख्या में ऑप्शन नंबर डी पे जाएंगे। अगर वो कहती छोटी संख्या बताओ तो आंसर नंबर सी हो जाता। क्लियर ना? ठीक है, नेक्स्ट संख्या seven eight the rate five four seven one को नाइन से पूर्ण तरह से विभाजित करने के लिए एट the rate का न्यूनतम मान बताना। कितना इजी क्वेश्चन है बताओ, सिर्फ और सिर्फ इनका डिजिटल सम नौ से कट जाए, खत्म हो जाएगा क्वेश्चन। बताओ दो सेकंड में करो इसको क्वेश्चन को, पांच और चार नौ, सात और सात चौदह और एक पंद्रह, इस पंद्रह में मैं क्या ऐड कर दूं जो किससे कट जाए, नौ से। नौ के पाड़े में अट्ठारह आता तो पंद्रह में कितना ऐड करना पड़ेगा सर, तीन ऐड करना पड़ेगा, खत्म। बताओ था इजी क्वेश्चन ना, इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्टार का न्यूनतम मान क्या होगा ताकि ये अट्ठारह से कट जाए। अच्छा ये कहने का मतलब है ये स्टार का मान बताना अट्ठारह, अट्ठारह का मतलब नंबर नौ से जरूर कटना चाहिए। अब नौ से कटने का मतलब वही है, डिजिटल से हम नौ से कटे चेक करेंगे, पांच और चार नौ सर खत्म हो गया, छह और चार दस और सात सत्रह तीन बीस और चार चौबीस, इस चौबीस में मैं क्या जोड़ दूं, इस चौबीस में क्या जोड़ दूं जो नौ से कट जाए सर, चौबीस में सिर्फ और सिर्फ आपको क्या जोड़ना पड़ेगा, तीन, जब तो सत्ताईस कटेगा। क्लियर ना? ठीक है, एक क्वेश्चन और है ये लास्ट, इस क्वेश्चन का आप आंसर कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे क्या आएगा इसका। ग्यारह से भाजकता का नियम बताना, ये चार ऑप्शन आपके पास, चेक करना जिस तरीके से मैंने आपको रूल समझाया, कमेंट में आप इसका आंसर बताएंगे। और आज की क्लास यहीं रोकते हैं, कल इसके बीस क्वेश्चन और कराएंगे इसी टाइप पे एग्जाम में आए हुए प्रीवियस ईयर में। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।